Hello everyone, welcome to my channel. We will learn today general Hindi. आज हम लोग सामान्य हिंदी जानेंगे। ये जितने भी क्वेश्चंस होंगे ये आने वाले केवीएस, इसके साथ साथ सीटीईटी, इसके साथ साथ यूपी टेट, ठीक है, इसके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। परंतु जो ये प्रीवियस ईयर केवीएस के क्वेश्चन है, केवीएस के लिए ज़्यादा महत्वपूर्ण है। सो वीडियो को स्किप ना करें, पूरा पूरा वीडियो देखें और अपने नॉलेज को इंक्रीज करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। देखिए दो हज़ार टू थाउजेंड एटीन के आए हुए ये जनरल हिंदी के क्वेश्चंस हैं, ये मॉक टेस्ट है। आप मेरे साथ क्वेश्चन को बनाते जाएं। मैंने प्लेलिस्ट में काफ़ी वीडियो मॉक टेस्ट की डाली है, आप पहले क्वेश्चन से परिचित हो जाएं। पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, जिस संज्ञा से पदार्थ में पाए जाने वाले किसी धर्म का बोध होता है उसे क्या कहते हैं? ए व्यक्तिवाचक संज्ञा, बी वस्तुवाचक संज्ञा, सी यहाँ पर थोड़ा सा ऊपर नीचे हो गया है, सी भाववाचक संज्ञा और डी जातिवाचक संज्ञा। ठीक है, अब इसे गौर करेंगे। ए होगा व्यक्तिवाचक संज्ञा, बी होगा वस्तुवाचक संज्ञा, सी होगा भाववाचक संज्ञा और डी होगा जातिवाचक संज्ञा। अब बताएं इसका सही उत्तर क्या होगा। अब इसका उत्तर दें। अपने संज्ञा की परिभाषा पढ़ी होगी ग्रामर की यानी व्याकरण की पुस्तकों में। अब इसका उत्तर दें। Okay, its answer is C यानी भाववाचक संज्ञा। इसका उत्तर क्या हो जाएगा? भाववाचक संज्ञा। देखिए ऐसा क्यों होगा, जिस संज्ञा से पदार्थ में पाए जाने वाले किसी धर्म का बोध होता है उसे भाववाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे आप लिखें मीठा, मीठा क्या है, उसके बाद हो जाएगा नम्रता, ठीक है, नम्रता। उसके बाद हो जाएगा लंबाई, ठीक है। तो ये सब क्या है, भाववाचक संज्ञा के उदाहरण है। मीठा, नम्रता, लंबाई, आग में गर्मी, पानी में शीतलता, ये सब क्या पदार्थ और के माने पदार्थ के गुण और धर्म को अलग नहीं रह सकता, मतलब ये बता रहे हो एक साथ, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा आपका, भाववाचक संज्ञा हो जाएगा। अब ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन को जाने, निम्नलिखित में से कौन सा युग असंगत है? ए अन्न जल, बी आचार विचार, सी पीना खाना, डी नॉन तेल। अब बताएं इसमें कौन सा असंगत है। अब ट्वेल्व नंबर का उत्तर दें। Okay, its answer is C पीना और खाना। अब देखिए दिए गए विकल्पों में पीना खाना युग असंगत है, इसका संगत रूप क्या होगा? इसका संगत रूप होगा देखिए खाना, उसके बाद हो जाएगा खाना के बाद क्या हो जाएगा? पीना। ये इसका संगत रूप है, ठीक है, खाना और पीना। तो अप्रोप्रिएट जो उत्तर होगा वो क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा, यानी ट्वेल्व नंबर का जो उत्तर हो जाएगा क्या हो जाएगा? सी। अब आप थर्टी नंबर क्वेश्चन को जान लें, जल पिपासु शब्द में कौन सा समास है? देखिए समास की काफ़ी वीडियो मैंने डाली है प्लेलिस्ट में, आप उसे जाकर जरूर देखें और अपने नॉलेज को इंक्रीज करें। द्वंद्व, बी दिगु, सी तत्पुरुष और डी बहुब्रीहि। आप बताएं जल पिपासु शब्द में कौन सा समास है? आपको समास बताने है, थर्टी नंबर का उत्तर दें। के एट्स आंसर is सी, तत्पुरुष समास। अब देखिए दिए गए जल पिपासु में कर्म तत्पुरुष समास है, जिस समास में कारक चिन्ह का लोप हो। किसका? देखिए कारक का क्या होता है, मैंने बताया ऐसे, कारक का लोप होता है। किसका लोप होता है? कारक का लोप हो जाता है। तो जब कारक का गगन को चूमने वाला, गगन चुंबी, जल को पीने की इच्छा रखने वाला। अब देखिए जल पिपासु का मतलब क्या होता है? जल को यानी को पीने की इच्छा रखने वाला, इसे क्या कहते हैं? जल पिपासु हम कहते हैं। तो जिसमें कारक का क्या हो, लुप्त हो, तो वहाँ पर हम तत्पुरुष समास उसे कहते हैं। Okay, come to the forty number question को जाने। एक तो करेला दूजे नीम चढ़ा, इस लोकोक्ति में के सटीक अर्थ को दिए गए विकल्पों में से चयन कीजिए। ए करेले की बेल नीम के वृक्ष पर चढ़ना, बी करेले और नीम का संयोग स्वास्थ्य के लिए हितकर होना, सी करेले और नीम का रस मिलाना, डी एक साथ दो या कई दुर्गुणों का होना, दुर्गुणों का होना। ठीक है, आप इसका ऑप्शंस को देख ले। एक तो करेला दूजे नीम चढ़ा का सटीक अर्थ क्या होगा, आप बताएं। फोर्टी नंबर का आप उत्तर दें। Okay, it's answer is D, एक साथ दो या कई दुर्गुणों का होना। देखिए दिए गए विकल्प में से एक तो करेला दूजे नीम चढ़ा लोकोक्ति का अर्थ होता है एक साथ दो या कई दुर्गुणों का होना। वाक्य में रमेश पहले से ही बिगड़ा हुआ था, अब उसने आवारा लोगों के साथ कर लिया है, इसे कहते हैं एक तो करेला दूजे नीम चढ़ा। ठीक है, दुर्गुणों का होना। ओके, अब आप फिफ्टी नंबर क्वेश्चन से अवगत हो जाएं। वाक्य रसात्मक काव्यम अर्थात रसात्मक वाक्य ही काव्य है। काव्य लक्षण के विषय में यह कथन किस आचार्य का? देखिए ये सब जो क्वेश्चन इसी तरह के पैटर्न रहेंगे, ये 2018 के टीजीटी, पीजीटी और पीआरटी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। ए भा मैं म, भा म B Pandit Raj Jagannath, C Vishwanath, D Mammata. अब बताएं वाक्य रचनात्मक काव्यम अर्थात रचनात्मक वाक्य ही काव्य है, काव्य लक्षण के विषय में कथन किस आचार्य का है? आप फिफ्टीन नंबर का उत्तर दें। Okay, its answer is C Vishwanath. देखिए यहाँ पर जो है वाक्य रचनात्मक काव्यम अर्थात रचनात्मक वाक्य ही काव्य है, काव्य लक्षण के विषय में विश्वनाथ जी का है। आचार्य विश्वनाथ चौदहवीं शताब्दी के संस्कृत के आचार्य थे। ये किसके आचार्य थे? संस्कृत के। कब में? फोर्टीन फोर्टवीं जो शताब्दी था, यानी देखिए चौदहवीं शताब्दी में ये आचार्य थे कौन? विश्वनाथ। ठीक है, आप आगे जान लें। सिक्सटी नंबर क्वेश्चन से परिचित हो जाए आप। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द अर्ध तत्सम है? देखिए तत्सम होता है, एक होता है अर्ध तत्सम, एक होता है तद्भव। ठीक है, ए आखर, बी अक्षर, सी अक्षर और डी अख। आपको बताना है इसमें से कौन सा शब्द अर्ध तत्सम है। आप बताएं, इसका उत्तर हो जाएगा। आप देखिए सिक्सटी नंबर का उत्तर दें आप। Okay, its answer is B, इसका उत्तर हो जाएगा बी। देखिए तत्सम और तद्भव, देखिए अक्षर जैसे मान लीजिए तो तत्सम, तत्सम हो गया, तत्सम में क्या हो गया? अक्षर। ठीक है, अर्ध तत्सम जब होगा तब क्या हो जाएगा? अक्षर। अर्ध तत्सम होगा तो अक्षर। अगर मान लीजिए कि तो इसी का तद्भव हो जाता है, तद्भव मान लीजिए तद्भव हो जाता है, तो आप कैसे लिखेंगे अक्षर को? पहले तो तत्सम में हो गया आपका, देखिए सॉरी फिर से मैं एक बार लिख दे रहा हूँ, ये था आंसर अक्षर, ये क्या था? अर्ध तत्सम था। उसके बाद हो गया आपका अर्ध तत्सम हो गया और तत्सम हो गया अक्षर, ये क्या हो गया? तो तत्सम हो गया, क्या हो गया? अक्षर। और ये क्या हो गया? ये हो गया तद्भव। ठीक है, तद्भव हो गया, ठीक है, तद्भव जो हो गया वो हो गया आखर, यानी अक्षर जो हो गया वो हो गया अर्ध तत्सम, अक्षर जो हो गया तत्सम, और आखर जो हो गया वो हो गया तद्भव, ठीक है। तो सही उत्तर आपसे पूछा गया अर्ध तत्सम क्या, तो इसका सही उत्तर क्या होगा? अक्षर। अब सेवेंटी नंबर क्वेश्चन को जान लें। सेवेंटी नंबर क्या है? निम्नलिखित में से कामायनी का काव्य रूप क्या माना जाता है? कामायनी के रचनाकार से तो आप परिचित हैं। ए खंड काव्य, बी चरित्र काव्य, सी एकार्थ काव्य, डी महाकाव्य। आप बताएं कामायनी काव्य का रूप माना जाता है। अब इसका उत्तर दें, इसका सही उत्तर क्या होगा? Okay, its answer is D महाकाव्य, यानी इंग्लिश में से हम लोग इपिक कहते हैं। कामायनी हिंदी भाषा का महाकाव्य जिसके रचनाकार कौन है? जय, सॉरी यहाँ पर फिर से मैं लिख देता हूँ, जयशंकर प्रसाद, यानी ये क्या है? महाकाव्य है, और इसके रचनाकार कौन है? जयशंकर प्रसाद। यानी जयशंकर प्रसाद जी जो थे वह कैसे कवि थे? तो वह छायावादी थे। कैसे कवि थे? छायावादी कवि थे, ठीक है। आप परिचित हो गए। यानी सेवेंटी नंबर क्वेश्चन का जो कामायनी होगा वो क्या होगा? महाकाव्य होगा। आप एटी नंबर क्वेश्चन से परिचित हो जाएं। एटी नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है? तपोवन शब्द में कौन सी संधि है? ए विसर्ग संधि, बी स्वर व्यंजन संधि, सी व्यंजन संधि, डी स्वर संधि। आप एटी नंबर का उत्तर दें। आपसे पूछा जा रहा है कि तपोवन शब्द में कौन सी संधि है, तो देखिए यहाँ पर जो उत्तर होगा वह होगा विसर्ग संधि। अब इसे कैसे विसर्ग संधि करेंगे इसे आप देख लें। इसका विसर्ग संधि होगा तप प्लस वन, क्या हो जाएगा? तप प्लस वन, यानी तपोवन का होगा तप प्लस वन। विसर्ग, विसर्ग के साथ स्वर और व्यंजन का मेल से जो विकार होता है उसे विसर्ग संधि कहते हैं। जैसे मान लीजिए आप लिखते हैं, एक हम संधि बनाते हैं, निःपाप निष्पाप, चलिए निष्पाप, अब इसका संधि बनाइए। निष्पाप का संधि क्या होगा? तो इसका संधि हो जाएगा क्या, यहाँ पर हो जाएगा नी पाप, क्या हो जाएगा संधि? नी पाप। तो इस तरह से विसर्ग संधि बनाए जाते हैं। लेकिन यहाँ आपसे पूछा गया तपोवन शब्द में कौन संधि है, तो आप बेशक कह सकते हैं विसर्ग संधि है। ओके, अब समझ रहे हैं। अब 19 नंबर क्वेश्चन से परिचय, खड़ी बोली हिंदी की किस उपभाषा के अंतर्गत आती है? यानी आपको बताने, देखिए सभी क्वेश्चन प्रीवियस ईयर के हैं, आप इसे आत्मसात कर लें। यहाँ पूछा गया आपसे खड़ी बोली हिंदी की किस उपभाषा के अंतर्गत आती है? बिहारी हिंदी, बी पश्चिमी हिंदी, सी पहाड़ी हिंदी, डी पूर्वी हिंदी। खड़ी बोली हिंदी किस उपभाषा के अंतर्गत आती है? मैंने प्लेलिस्ट में काफ़ी हिंदी मॉक टेस्ट की वीडियो डाली, इंग्लिश हिंदी दोनों की, इसके साथ साथ कंप्यूटर का मॉक टेस्ट है, उसे भी आप जाकर देखें और अपने नॉलेज को इंक्रीज करें। अब 19 नंबर का उत्तर दें, इसका सही उत्तर क्या होगा? यानी आपसे पूछा जा रहा खड़ी हिंदी किस भाषा उपभाषा के अंतर्गत आती है? Okay, it's answer is B पश्चिमी हिंदी। देखिए खड़ी बोली हिंदी पश्चिमी हिंदी का, पश्चिमी हिंदी में छह उपबोलियां हैं। एक है ब्रजभाषा, कन्नौजी, बुंदेली, खड़ी बोली, बंगारू और बांगरू और राजस्थानी। ठीक है, अब ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन से परिचित हो, उस मूल ध्वनि को जिसके खंड ना हो सके उसे क्या कहते हैं? उस मूल ध्वनि को जिसके खंड ना हो सके उसे क्या कहते हैं? ए शब्द, बी वर्ण, सी प्रत्यय, डी कृदंत। आप ट्वेंटी नंबर का उत्तर दें। Okay, its answer is B वर्ण। देखिए यहाँ बता रहा है उस मूल ध्वनि को जिसके खंड ना हो सके उसे वर्ण कहते हैं। और देखिए हमारे जो हिंदी में कुल वर्ण जो है कितने वर्ण हैं? 152 है। ठीक है, और वर्ण हमारे उच्चारित भाषा की सबसे छोटी इकाई है। और इसके साथ साथ हम वर्ण को जैसे हम लिख सकते हैं अ, देखिए वर्ण, उसके बाद क, उसके बाद च, उसके बाद व, ठीक है, ये सब। तो यहाँ से उस मूल ध्वनि को जिसके खंड ना हो सके उसे क्या कहते हैं? वर्ण कहते हैं। और वर्ण हमारे उच्चारित भाषा की सबसे छोटी इकाई है। और टोटल कितने हिंदी में कितने वर्ण हैं? तो 52 वर्ण हैं। ओके, आपने यूनिट कंप्लीट कर ली। यदि आपको वीडियो पसंद आया अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, वीडियो लाइक करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।